अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप बिल्कुल ठीक होंगे। Welcome back to my channel. Market गए हुए थे शॉपिंग करने के लिए थोड़ी सी, बस कुछ ज़रूरी चीज़ें लेनी थी, वो लेने के लिए गए थे। तो इस टाइम जब मैं एडिटिंग कर रही हूँ, बिल्कुल सुबह का टाइम है, तो पीछे से ऐसे आवाज़ें भी आ रही होंगी आप लोग को। बस बच्चों को टॉयज़ ले दिए थे थोड़े से कि खेलते रहें आराम से, वो कुछ ना कुछ ले दो ना उन्हें तो आराम से वो अपना बिज़ी रहते हैं, फिर तंग नहीं करते, वरना बहुत डिस्टर्ब करते हैं। यहाँ पे ज्वेलरी देखी थी, सिस्टर अपने लिए ज्वेलरी देख रही थी। ये रिंग मुझे बहुत अच्छी लगी थी, मैंने उसे कहा था ये ले लो। बस वो इस तरह ही लाइट सी लेती है। बस उसके बाद थोड़ी सी करके शॉपिंग घर आए तो बारिश हो रही थी और मुझे ये एक्सपेक्ट नहीं था कि मेरे घर में ये हशर हो चुका होगा। ये देखें हाल क्या हो गया हुआ है, सारा बारिश का पानी अंदर आ गया था बाहर से, पता नहीं क्या हुआ है, वो गटर कोई बंद हो गया था, सीवरेज का प्रॉब्लम हो गया था, तो ये हालात हो गए थे रूम के और सारा बाहर भी बुरा हाल। सोचा था कि घर जाके रेस्ट करूँगी और आगे से मेरे लिए ये नया काम स्टार्ट हुआ हुआ था। बहुत बुरा हाल हो गया हुआ था पूरे घर का, कारपेट वगैरह हर चीज़ गीली थी। ये कपड़े डाल के गई थी सूखने के लिए, वो भी गीले हो गए थे। बस फिर बच्चों को तो चेंज करवा के मैंने बिठा दिया था, टीवी लगा के उन्हें बिज़ी किया था। उसके बाद फिर मैंने सारा साफ़ किया घर और फिर किचन में आ गई। पास्ता की तैयारी करके गई हुई थी, वो बनाया चीज़ पास्ता। लास्ट टाइम मैंने बनाया था तो हस्बैंड को मेरा बहुत पसंद है ना, तो वो कहते कि चीज़ ज़रा तुमने कम डाला था, तो इस दफ़ा फिर मैंने अच्छी तरह भर के चीज़ डाला था। कि कहे थे कि नाम ही इसका cheesy pasta है और तुमने चीज़ इतना कम डाल दिया, तो बस फिर मैंने कहा फिर ठीक है, इस दफ़ा आपको अच्छी तरह भर के ही दूँगी। बस वो बनाया। उसके बाद फिर हस्बैंड ने, बच्चों ने, मैंने, हम लोगों ने खाया और उसके बाद फिर डे एंड हो गया था हमारा, क्योंकि मैं इतना थक गई थी कि बस फिर मैंने तो बर्तन धोए और उसके बाद मैंने कहा बस सो जाओ फ़ौरन सब के सब, कि मेरा तो बहुत बुरा हाल हो चुका हुआ था। नेक्स्ट डे का क्लिप है, कढ़ी बनानी थी मैंने, तो बस फिर सुबह सुबह उठते साथ ही फिर कड़ी आपको रखनी पड़ती है सबसे पहले क्योंकि उसने पकना होता है सारा दिन, जितनी अच्छी पकेगी ना कड़ी, जितनी देर उतनी ही टेस्टी बनेगी। आधा किलो बेसन में मैंने नमक, नहीं सॉरी नमक नहीं डाला था, हल्दी और लाल मिर्च पिसी हुई डाल दी थी। और उसके बाद एक पाव बेसन में, उसके बाद आधा किलो मैंने दही ऐड कर दिया था अच्छी तरह इसको विस्क करके ना। फिर इसमें पानी ऐड करना है आपने, पानी आपने थोड़ा थोड़ा ऐड करना है ताकि वो इस गुठलियाँ सी ना बन जाए ना, वरना इसमें बस थोड़ा थोड़ा करके आपने पानी ऐड करते रहना है और फिर करते ही रहना है आपने पानी, क्योंकि इसमें पूरा भर के पतीला आपने ऊपर तक ना पानी का रखना है, क्योंकि इसने ज़्यादा देर पकना होता है तो अच्छी तरह फिर वो ऊपर तक भरा होगा पतीला तो फिर आराम से पकती रहती है। बस आपने ये ध्यान रखना है कि जब बॉयल आए फर्स्ट तो वो एकदम से बाहर ना गिर जाए, उस टाइम आप पास ही रहिएगा। हल्दी थोड़ी ज़्यादा डलेगी इसमें क्योंकि कढ़ी का कलर पीला होता है। ये देखें ये कुक होना शुरू हो गई हुई है, काफ़ी ज़्यादा कुक हो गई थी तो ये कलर किस तरह से चेंज हो गया है ना, हल्दी ने भी अपना कलर छोड़ दिया। उसके बाद विंग्स बनाने थे, बच्चों ने कहा हुआ था चिकन पीस का, तो चिकन पीस मेरे पास अवेलेबल नहीं थी तो मैंने कहा फिर विंग्स पड़े हुए हैं वो बना देती हूँ आप लोगों को। उन्हें इससे क्या फ़र्क पड़ता है, उन्हें बस चिकन पीस चाहिए, वो विंग्स में मिले या ऐसे मिले बस। फिर उसके लिए लहसुन, हरी मिर्च, नमक, पिसी हुई लाल मिर्च, सिरका, सोया सॉस, चिली सॉस डाल दी थी और साथ में उसमें पानी ऐड कर दिया था। बस फिर इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें और उसके बाद फिर इसमें चिकन को डाल के मैरिनेट कर लें। चिकन जो था मैं डीफ्रोस्ट करना भूल गई थी, बस फिर इसी में ही रहने दिया था, वो खुद ही फिर खुल गया था थोड़ी देर में ही ना। कड़ी साथ साथ मैं चेक कर रही थी आके, बस ये हाफ़ कुक हो जाएगी ना जब ये देखें तो फिर मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया था। नमक आपने पहले ऐड नहीं करना बिल्कुल भी, जब हाफ़ कुक हो जाएगी ना तब आपने नमक ऐड करना है इसमें। उसके बाद विंग्स के लिए मैंने मैदा निकाल लिया था। मैदे में फिर मैंने इसको छान लिया था सारा मैदा ही, क्योंकि आजकल बरसात का मौसम है तो फिर ये देखें देन क्या क्या गंद वगैरह इन्होंने डाला होता है इस तरह से, तो छान लिया करें लाजमी। बस फिर सारा मैदा छान के उसको फिर मैंने अच्छे से वो दोबारा उसको बॉक्स में वो पैक कर दिया था एक कंटेनर में। बाकी का जो रह गया था वो फिर मैंने यूज़ कर लिया था विंग्स के लिए।
उसके बाद यहाँ पे फिर मैं पकौड़ों की तैयारी शुरू करने लगी थी तो पकौड़ों के लिए भी फिर मैंने बेसन छान लिया था अच्छे से। बेसन में वैसे इस तरह से उतना बुरा हाल नहीं था जिस तरह से मैदे का हुआ हुआ था। बेसन में फिर मैंने हरा धनिया, प्याज, गरम मसाला पिसा हुआ, साथ में पिसी हुई लाल मिर्चें और नमक ऐड किया था बस। मैं तो इतनी सिंपल इंग्रेडिएंट्स यूज़ करती हूँ, आप लोगों ने अगर कुछ और ऐड करना हो तो कर लीजिएगा। हाँ पिसा हुआ सूखा धनिया भी डल सकता है। आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं अच्छा टेस्ट होता है उसका भी। साथ में विंग्स थे, विंग्स के लिए मैंने मैदे मैदे में डाल लिया था मैंने चावल का आटा, बेकिंग पाउडर, नमक और थोड़ी सी काली मिर्चें। और इसे मिक्स करके मैंने एक साइड पे कर दिया था, विंग्स बना, बनाऊंगी बाद में। उसके बाद थोड़ा सा ऑयल गरम करके अपने लिए मैं कहा थोड़े से पकौड़े फ्राई कर लूँ पहले ही। शाम की चाय के साथ इंजॉय कर लूँगी। बच्चों का भी शहरी का ट्यूशन से आने का टाइम हो गया था, हस्बैंड भी बस आने ही वाले थे ऑफिस से, तो मैंने फिर उसके लिए विंग्स फ्राई करना शुरू कर दिए। दही था वो मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था, वो बिल्कुल पहले ही पतला था। इस तरह से पहले मैं दही में डिप कर रही थी, उसके बाद मैदे में। आप डबल कोट भी कर सकते हैं, मैंने सिंगल कोट ही किया था क्योंकि बच्चों ने खाना होता है तो इतना क्रम्स वगैरह मैं लगाती ही नहीं हूँ उनके लिए ना। आज तो वैसे भी ये विंग्स खा के शहरी की तो बहुत तबीयत ख़राब हो गई थी, सारी रात उसके पेट में दर्द रहा था। बस फिर ये पकौड़े फ्राई कर रही थी मैं इसके लिए, कढ़ी के लिए हम इस तरह से ना छोटी छोटी टिक्कियाँ सी बना के कढ़ी में डालते हैं। आप लोग अगर थोड़ा और तरीके से, किसी और तरीके से डालना चाहें तो और भी डाल सकते हैं। कढ़ी ऑलमोस्ट डन थी, बस थोड़ी सी कुक होनी थी तो साथ साथ मैं इसमें पकौड़े ऐड करती जा रही थी बना के। ये इसकी कंसिस्टेंसी देख लें बस, और एक दो मिनट ही मैंने इसे पकाया था, उसके बाद ये डन हो गई थी। तड़के के लिए मैंने प्याज डाल ली थी। प्याज ना ज़रा गोल्डन ब्राउन सी आपने करनी है, जैसे तड़के में यूज़ होती है ना। चूल्हे का मेरा बहुत बुरा हाल हो चुका हुआ था, सुबह से कढ़ी बन रही थी, पकोड़े और फिर फ्राइड सारी चीज़ें बन रही थी, तो इसीलिए बहुत बुरा हाल था। साथ में साबुत लाल मिर्चें और ज़ीरा डाल दिया था और कढ़ी डन हो गई थी। ये विंग्स की भी फाइनल लुक थी, विंग्स भी बन गए थे, बच्चों को दे दिए थे मैंने, खा रहे थे वो लोग।
उसके बाद वो अपनी बाइक्स वगैरह चलाने लग गए थे बाहर आके। बाइक उसने शहरी ने ले ली थी, साथ में मोमिन ने गाड़ी अपनी निकाल ली थी। बच्चे अपना बिज़ी थे तो मैं फिर बस किचन में आ गई थी। मैंने कहा सुबह से इतना गंद डला हुआ था किचन में, बस वो मैंने कहा मैं समेटूँ। किचन साफ़ किया था, उसके बाद फिर मैं रूह अफ़ज़ा बना के फ्रिज में रख देती हूँ, क्योंकि बार बार बच्चे पीते हैं, मेड मेरी आती हैं वो भी पीती हैं। बस फिर मैं एक दफ़ा ही जग, जग में बना के ना फ्रिज में रख देती हूँ। काम शाम ख़त्म हो गया था, बस फिर एंड होने लगा था डे का, तो मिल्क शेक के बगैर तो हमारा गुजारा नहीं है, वो बना रही थी। मेरे घर में शेक सबसे ज़्यादा मेरे छोटे बेटे को पसंद है। बन रहा होता है तो वो साथ ही पास ही मेरे खड़ा होता है, और ये अपने लिए ग्लास भी ले आया था कि मामा इसमें डाल दो। उसको बस होता है कि बस शेक रेडी हो रहा है तो पास मेरे लिए सबसे पहले मुझे दे दिया जाए, मैं पी लूँ। ये गिर गया था थोड़ा सा जग से मेरे से ना। खैर चलें, मैं अपना व्लॉग यहाँ पे एंड करती हूँ। I hope आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।